सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लक्षण प्रारूप एवं जीन प्रारूप में अंतर। तो इसके लिए सिंपली से हम स्क्रीन को दो भागों में डिवाइड कर देंगे। फर्स्ट भाग में लिखेंगे लक्षण प्रारूप और सेकंड भाग में लिखेंगे जीन प्रारूप। अब हम लक्षण प्रारूप में फर्स्ट नंबर डालकर लिखेंगे कि यह दिखाई देते हैं और जीन प्रारूप में फर्स्ट नंबर डालकर लिखेंगे तो यह दिखाई नहीं देते हैं। तो ये आपका हो गया पहला अंतर। उसके बाद में अब हम लक्षण प्रारूप के नीचे सेकंड नंबर डालकर लिखेंगे लक्षण प्रारूप जीव के विभिन्न गुणों जैसे आकार, रंग, आकृति एवं स्वभाव आदि को व्यक्त करता है। और उसके बाद में जीन प्रारूप के नीचे सेकंड नंबर डालकर लिखेंगे कि जीन प्रारूप जीव के जीनी संगठन को व्यक्त करता है जो कि उसमें विभिन्न लक्षणों को निर्धारित करता है। तो ये आपका हो गया दूसरा अंतर। उसके बाद में अब हम लक्षण प्रारूप के नीचे थर्ड नंबर डालकर लिखेंगे कि समान लक्षण प्रारूप वाले जीवों की जीनी संरचना समान हो सकती है और नहीं भी। और उसके बाद में जीन प्रारूप के नीचे हम थर्ड नंबर डालकर लिखेंगे कि समान जीन प्रारूप वाले जीवों के लक्षण प्रारूप सदैव समान रहते हैं। तो ये आपका हो गया लक्षण प्रारूप एवं जीन प्रारूप में अंतर। I hope कि ये चीज़ें आप सभी को अच्छी लगी होंगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।